सभी जगह बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाने वाला गणेश उत्सव शुक्रवार को समाप्त हो रहा है। nagpur नगर निगम का प्रशासन गणेश उत्सव के दौरान किसी भी तरह की असुविधा न हो और पर्यावरण के अनुकूल गणेश विसर्जन हो, इसके लिए प्रशासन पूरी तरह से तैयार है। नगर निगम ने अपील की है कि शुक्रवार से भगवान गणेश का विसर्जन किया जाएगा और नागरिक अपने मोहल्ले की कृत्रिम सरोवर में गणेश की मूर्ति का विसर्जन करें। नगर आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृष्णन बी उनके निर्देशानुसार गणेश प्रतिमाओं के विसर्जन के लिए विभिन्न कदम उठाए गए हैं और कोराड़ी में चार फीट से अधिक ऊंची मूर्तियों के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। nagpur नगर निगम ने गणेश प्रतिमा विसर्जन के लिए शहर में जोन व कृत्रिम टैंक और घूमने वाले कुंड की व्यवस्था की है। विसर्जन के लिए शहर के सभी 10 अंचलों के अंतर्गत 204 से अधिक स्थानों पर 390 कृत्रिम तालाबों की व्यवस्था की गई है। गणेश उत्सव के मौके पर नगर निगम की पूरी व्यवस्था तैयार है ताकि नागरिकों को किसी तरह की परेशानी ना हो। नगर आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृष्णन बी शहर में विसर्जन स्थलों पर जाकर इसका निरीक्षण किया गया है। उनके नेतृत्व में अपर आयुक्त ठोस अपशिष्ट प्रबंधन विभाग के उपायुक्त डॉक्टर राम जोशी, सभी अंचलों के सहायक आयुक्त गजेंद्र महले, कार्यपालन यंत्री नगर निगम के स्वच्छता विभाग के सभी अधिकारी कर्मचारी उपद्रव के लोग काम करने में लगे हैं और 1000 से अधिक कर्मचारी पर्यावरण के लिए तैयार हैं। श्री गणेश जी का मैत्रीपूर्ण विसर्जन पर्यावरण के अनुकूल गणेश उत्सव के दौरान नगर पालिकाओं को हमेशा शहर में गैर सरकारी संगठनों का भरपूर सहयोग मिलता है। इस वर्ष भी स्वयंसेवी संस्थाओं के स्वयंसेवक नगर के विभिन्न विसर्जन स्थलों पर नगर पालिका का पर्यावरण हितैषी गणेश उत्सव में अपना योगदान दे रहे हैं। के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.